नमस्कार दोस्तों 2 दिसंबर और 2 दिसंबर को फिर से मैं एक वीडियो कंपोज कर रहा हूँ जो आईपीओ अभी आया हुआ सीएसबी और उसकी बम्पर लिस्टिंग का अनुमान लगाया जा रहा है। ग्रे मार्केट में जो अभी प्राइस चल रहा उस प्राइस के हिसाब से strong listing seen for the CSB. मैंने तो उसी दिन कह दिया था जिस दिन इसका लास्ट सब्सक्रिप्शन डेटा आया था। मैंने कहा था कि ये स्टॉक भी अप्रॉक्सीमेटली आप समझ सकते हैं कि डबल, जी हाँ, लिस्टिंग के दिन डबल हो ना हो, बट एक से दो दिनों के ट्रेडिंग सेशन पे ये डबल होने का पूरी उम्मीद रहेगी। लेकिन अगर आप LISTING GAIN के लिए इस स्टॉक को आपने लिया है तो आप अपने विवेक का इस्तेमाल करके इसमें प्रॉफिट बुकिंग करके बाहर निकल जाइएगा। डेफिनेटली LISTING GAIN मिलने वाली है 30 से 40 परसेंट तो मुझे ऐसे ही दिख रहा है कि अपमूव LISTING GAIN के दिन ही ये ओपन ही होगा 30 से 40 परसेंट के प्रीमियम गेन के साथ। ऐसा ग्रे मार्केट का भी जानना। तो क्या है पूरी बातें, चलिए हम लोग देखते हैं क्या टारगेट, क्या अनुमान लगाया जा रहा है। तो देखिए यहाँ पे पैंसठ से सड़सठ रुपये का अपमूव यहाँ से देखने को मिल सकता है, ऐसा प्रीमियम नज़र आ रहा है ग्रे मार्केट पे। देखिए 65 to 67 per shares in the grey market which translate 33 to 40 percent के आसपास में, 34 के आसपास में आपको ये मिल सकता है। तो अगर आप प्रॉफिट गेन उसी दिन लेके निकलना चाहते हैं तो निकल सकते हैं, या फिर एक और स्ट्रेटेजी अपना सकते हैं। 50 परसेंट का प्रॉफिट बुकिंग करके आपके लॉट साइज़ का 50 परसेंट शेयर्स आप काट दीजिएगा उसी दिन, और 50 परसेंट जो शेयर्स बचेंगे उस पर और एक दो दिनों के लिए आप उस पर बने रह के भी देख सकते हैं। ये आप अपने हिसाब से, अपने सुविधा के हिसाब से आपका कितना हंगर है प्रॉफिट का, प्रॉफिट कमाने का, उसे देखते हुए ये डिसीजन लीजिएगा। आप अपने हिसाब से इस चीज़ को ज़रूर करने की कोशिश कीजिएगा। मैं ये आपको सलाह नहीं दे रहा हूँ कि आप इसी तरह से कीजिएगा, बट अगर आपने प्रीमियम गेन के लिए इस स्टॉक को बाई किया तो डेफिनेटली आपको प्रीमियम गेन का फ़ायदा उठाना चाहिए। बेशक किसी को पता नहीं है कि मार्केट में क्या होगा, बट इसका सब्सक्रिप्शन डेटा देख के मुझे ऐसा लगता है जैसा कि आईआरसीटीसी में 110 टाइम सब्सक्राइब हुआ था आईपीओ, और इसने भी 92 टाइम सब्सक्रिप्शन दिया है, तो अप्रॉक्सीमेटली इसी के आसपास माना जाएगा। थोड़ा सा कम है बट इसी के पास में है। तो आईआरसीटीसी को जिसने ख़रीदा होगा और एक महीने तक होल्ड किया होगा तो 300 का स्टॉक 1000 चला गया था, 995 का उसने हाई बनाया था, अगर आपको पता होगा तो 995 या 999 के आसपास में जाके ये स्टॉक अभी 800 और 850 के आसपास में ट्रेड कर रहा। तो CSB BANK भी आपको 100 से डबल से भी ज़्यादा प्रॉफिट दे सकता, बट लिस्टिंग के दिन ही होगा ऐसा संभव नहीं है, लेकिन ये हो सकता है ऐसा एक दो दिनों के ट्रेडिंग सेशन में भी।
साथ ही अभी बात करेंगे कि उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक का आईपीओ आ रहा, साढ़े सात सौ का ये आईपीओ आईपीओ है। ये मंडे यानी कि आज ओपन हो चुका है और इसका प्राइस बैंड है thirty six to thirty seven, काफ़ी अट्रैक्टिव प्राइस है। आ, इसके बारे में मैं वीडियो पूरा डिटेल्स मेरे पास अवेलेबल है, मैं ये वीडियो नहीं बना रहा हूँ। आज का सब्सक्रिप्शन डेटा जैसे ही मिलेगा मैं आज शाम को आपको इसका वीडियो प्रोवाइड करवाऊंगा। और एक चीज़ मैं क्लियरली यहाँ पे बता देना चाहता हूँ कि दोस्तों, आप किसी भी पर्टिकुलर आईपीओ पे अगर सब्सक्राइब करते हैं, सब्सक्रिप्शन कर, करते हैं तो ये चीज़ नहीं देखिएगा कि मैं फर्स्ट डे को कर रहा हूँ या फिर लास्ट डे को कर रहा हूँ। इसका आपके अलॉटमेंट से कोई भी लेना देना नहीं है। आपने अगर लास्ट डे पे भी सब्सक्राइब किया, अगर आपको मिलना है तो आपके नसीब में है ये। जी हाँ, ये नसीब की बात है। इतना सब्सक्रिप्शन एक शेयर को 89 लोगों के बीच में बांटना है तो किसी एक या एक को ही मिलने वाला सब्सक्राइब, जैसा कि अभी सीएसबी में हुआ 89 टाइम्स से भी ज़्यादा सब्सक्रिप्शन हुआ। अगर कंपनी के पास एक शेयर होता तो 89 लोग खड़े हैं, किसी एक को ही मिलेगा। तो ये एक लॉटरी की बात है। तो चाहे आप फर्स्ट डे को सब्सक्राइब करें या लास्ट डे को, आपको अगर मिलना है तो आपको मिलेगा। इसीलिए आप सब्सक्रिप्शन डेटा देखने के बाद अगर अप्लाई करते हैं तो आपको ज़्यादा अच्छा रहेगा। बाकी मर्जी आपकी है, आप कभी भी कर सकते हैं। इसीलिए आज का सब्सक्रिप्शन, कल का सब्सक्रिप्शन देख लीजिए, उसके बाद इस आईपीओ पे अप्लाई कीजिए और इसे एक लंबे समय के लिए भी आप इसे होल्ड कर सकते हैं। जैसा कि सभी ब्रोकरिंग फॉर्म ने इसे लंबे समय के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए भी सब्सक्राइब करने के लिए कहा। साथ ही साथ as well as profit gain लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी कर सकते हैं। अभी तो I P Os काफ़ी LISTING GAIN दे रही है तो इसका भी मज़ा ले सकते हैं। तो मैं अभी आऊँगा Ujjivan finance small finance bank का भी लेके शाम को विथ सब्सक्रिप्शन डेटा। लेकिन ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपके नॉलेज पे होना चाहिए। अलॉटमेंट अगर आपको मिलता है CSB BANK का तो आपके दिमाग में अगर ऐसा चीज़ें आपके दिमाग में रहेंगी तो आपको बहुत आसान होगा उस समय डिसीजन लेने में, जिस समय ये लिस्टिंग होगा और लिस्टिंग पे क्या प्रीमियम मिल रहा है, कितने का प्रॉफिट हो रहा, कैसे स्ट्रेटेजी बनाई जाए, वहाँ पे आपको मदद करेगा। बहुत सारे लोगों ने आईआरसीटीसी का आईपीओ LISTING GAIN के दिन ही 580 पे लिस्ट हुआ था स्टॉक। 580 के लिस्टिंग पे ही बहुत सारे लोगों ने इसे बेच दिया था, क्योंकि लगभग लगभग इलेवन थाउजेंड के आसपास में प्रॉफिट दिख रहा था। 300 का प्राइस बैंड था और 580 पे लिस्टिंग हो रही थी, लगभग डबल के आसपास में, तो बेच दिया। बट मैंने इस चीज़ को कहा था और आज भी कहता हूँ कि मैंने कहा था कि ये 1000 जाएगा, 640 का हाई बनाया था LISTING GAIN के ही दिन, आपको अगर याद होगा तो, या फिर इससे भी ज़्यादा।
और थोड़ी सी कम आ, के आसपास में 620 या 625 30 के आसपास में क्लोजिंग की थी। मैंने कहा था ये दीपावली तक 1000 जाएगा 995 का हाई बना के स्टॉक नीचे अभी जितने में ट्रेड कर रहा उसकी बात ही नहीं करूँगा। तो CSB BANK पे भी LISTING GAIN लेना चाहते हैं तो LISTING GAIN लीजिए या फिर कुछ इसकी ट्रेडिंग को देखते हुए डिसीजन लीजिएगा। ऐसा नहीं कि आईआरसीटीसी पे हुआ था एक महीने में वो 1000 तक चला गया था, ये भी उतना ही का अपमूव दिखाएगा, ऐसा नहीं सोचना। ट्रेडिंग को देखते हुए उनका आ, किस हिसाब से डिलीवरी परसेंटेज जा रही है, इन सभी चीज़ों को देखना पड़ता। तब ऐसा नहीं है किसी भी स्टॉक के लिए डेटा बना हुआ नहीं है। आप किसी के साथ एग्जांपल लेके किसी स्टॉक को कंपेयर नहीं कीजिएगा। ये स्टॉक मार्केट का सबसे आ, बुरा चीज़ है। इस चीज़ को कभी किसी दूसरे स्टॉक के साथ अप्लाई नहीं करके आप चलिएगा। तो ये अपडेट है CSB BANK के लिए जो कि चार तारीख को शायद if I am I right तो चार तारीख को लिस्टिंग है। और देखा जाए LISTING GAIN कितने का होता है और, और लिस्टिंग के बाद कैसी ट्रेडिंग रहती है। उसके बाद मैं फिर अपने चैनल पे वीडियो के माध्यम से आप तक अपडेट पहुंचाऊंगा। एक स्ट्रेटेजी आपके पास ये है फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट बुक और फिफ्टी परसेंट का होल्डिंग, और या फिर पूरे का पूरा प्रीमियम गेन लेके निकल जाए। जो भी करे आप अपने हिसाब से डिसीजन अकॉर्डिंगली डिसीजन लेके करें। तो इस वीडियो पे इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हमारा चैनल विजिट करने के लिए और साथ ही हमारा वीडियोस देखने के लिए, अच्छे कमेंट्स करने के लिए दोस्तों। और हम हमारे चैनल पे जितने भी कंटेंट लाते हैं वो हंड्रेड परसेंट जेन्युइन लाते हैं, साथ ही ऐसे लोगों के लिए लाते हैं जो एक आम निवेशक, छोटे निवेशक है, रिटेल इन्वेस्टर्स हैं और काफ़ी परेशानी से अपडेट्स पाते हैं क्योंकि उन्हें पता नहीं चलता है कि मार्केट में इनसाइडर में क्या हो रहा, आउटसाइडर में क्या क्या हो रहा। बहुत बड़ा ये समंदर है, इसमें बहुत सारे लोग परेशान रहते हैं कि क्या हो रहा। बट अपडेट्स आपको बहुत ज़्यादा जानकारी होनी चाहिए फंडामेंटल्स और टेक्निकल के साथ में, अगर आप स्टॉक मार्केट में ज़िंदा रहना चाहते हैं। तो चलिए वीडियो पे मैं इतना ही कहूँगा। अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लगता है, वीडियो अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर जाए। आपको एक ही जगह पे सारी डिटेल्स, सारे डेटा विथ कंटेंट आपको दिखा के, आ, समझा के सारी चीज़ें मैं क्लियर करता हूँ। तो चलिए वीडियो को यहीं पे एंड करूँगा। Thank you, thank you very much for watching this video. Share कीजिए वीडियोज़ को, चैनल को थोड़ा सा प्रमोट कीजिए। मैं किसी भी तरह का कोई चीज़ें प्रमोट करने के लिए नहीं करता हूँ, ना आपको कभी कहता हूँ कि हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक है, आप वहाँ से डीमैट अकाउंट ओपन कीजिए, कभी भी नहीं, और करना भी नहीं चाहता हूँ। अभी थोड़ी देर पहले मैंने कार्वी का अपडेट अपलोड किया, उस चीज़ को ज़रूर देखिए, उस वीडियो को ज़रूर देखिए। हो सकता है कल दिन आपके साथ भी ऐसा हो सकता है दोस्तों। आपने जो डीमैट अकाउंट खोला है वो आपका एक अकाउंट है, एक लॉकर है जहाँ पे आप एक स्टॉक को बाइंग सेलिंग करते हैं। और अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो काफ़ी ज़्यादा सिंसियर हो जाइए। ये आपके साथ भी हो सकता है जो कार्वी के साथ हुआ। उस वीडियो को देखिए, वीडियो में मैंने बहुत सारी चीज़ें आपके साथ शेयर किया। Thank you.